हेलो नमस्कार dear student, welcome to Success Career. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं C I T S entrance exam का आपने पेपर दे दिया और आपको काउंसलिंग प्रोसेस बाकी है। जैसे ही रिजल्ट आता है काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं काउंसलिंग प्रोसेस से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से बताता रहूँगा कि आपको काउंसलिंग में कैसे पार्टिसिपेट करना है, काउंसलिंग फीस कैसे जमा करना है, ट्रांसफ़र कैसे करना है, कॉलेज लॉक कैसे करना है, कॉलेज चॉइस कैसे करना है, ये सभी वीडियो मैं आप लोगों को बताऊँगा, क्योंकि पिछले साल मैं ऑलरेडी बताया था, वीडियो आप सर्च करके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो में हम आप लोगों से बताने वाले हैं N S T I की फ़ीस कितनी लगने वाली है। हालांकि सभी N S T I की अलग अलग अपनी फ़ीस होती है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको हमारे ऑफिशियल वेबसाइट success career, यानी कि यहाँ पे आप डालेंगे गूगल में success career dot co dot in, ठीक है, स्पेलिंग देख लीजिए S U double C E double S C A R double E R dot co dot in पे आ जाना है, जो कि आपको यहाँ पे नीचे लिंक पे क्लिक करना होगा, जिससे कि आपको अलग अलग N S T I की फ़ीस की अपडेट मिल पाए। तो इस पर आप लोग को क्लिक करेंगे तो हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे आप ओपन करके चले जाएंगे। ये ऑफिशियल वेबसाइट आपका ओपन हो जाएगा, जिससे आपको यहाँ पे N S T I Haldwani की पूरी डिटेल मिल पाएगी। जैसे मान लीजिए अलग अलग N S T I की अलग अलग फीस होती है, तो इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो ये N S T I Haldwani की पूरी डिटेल, यानी कि यहाँ की फ़ीस क्या है, फैसिलिटीज़ यहाँ पे कौन कौन से अवेलेबल है, यहाँ पे कितनी आप लोग का हॉस्टल का खर्चा कितना आएगा, ये सभी वीडियो में मैं इन सभी पोस्ट में मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। यहाँ पे सिर्फ आप N S T I Haldwani के डिटेल पाएंगे। तो जैसे ही आप N S T I Haldwani के डिटेल को यहाँ पे, जैसे कि इसका एड्रेस काठगोदाम हल्द्वानी है, कॉन्टैक्ट नंबर, ड्यूरेशन और कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पे हल्द्वानी में पढ़ाए जाएंगे, यानी कि आप सी I T S करेंगे, और कौन कौन से ट्रेड यहाँ पे चलाए जाते हैं हल्द्वानी में। ड्राफ्टमैन मैकेनिकल के पचास सीटें, machinist operation advance machine tools से पचास सीटें हैं, रोडा का पचास सीटें, टर्नर का पचास सीटें, उसके बाद फिटर का सौ सीटें हैं ना। उसके अलावा आप सिलेक्शन प्रोसेस, यानी कि सिलेक्शन प्रोसेस में आप लोगों को वीडियो से इन्फॉर्म करता रहूँगा कि आपको कौन कौन से काउंसलिंग प्रोसेस चलने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पे मुख्य रूह है कि आपका फीस कितना लगेगा, N S T I Haldwani में लिखवाएंगे। उसके अलावा आप अदर अदर कॉलेज का भी डिटेल लेना चाहेंगे, जैसे कि N S T I Kanpur की फ़ीस क्या है, हावड़ा, मुंबई, जोधपुर, लुधियाना, चेन्नई, हैदराबाद, ठीक है, तो इन सभी का भी इंफॉर्मेशन आप नीचे आएंगे तो आल्सो रीड में आपको मिल पाएगा। तो चलिए N S T I Haldwani की फ़ीस देख लेते हैं। यहाँ पे एडमिशन जो फीस है वो सौ रुपये लगने वाला है, जनरल ओ बी सी का भी सौ रुपये लगेगा, एस टी एस सी के पच्चीस रुपये लगेगा एडमिशन फीस। रजिस्ट्रेशन फीस जो गवर्नमेंट लोग हैं उनको कोई नहीं लगेगा, ओ बी सी जनरल वालों के लिए पचास रुपये लगेगा, जबकि S T S C P H E W S के लिए कोई रुपये नहीं लगेगा। काशन डिपॉजिटेड मनी ढाई सौ रुपये लगेगा सबके लिए, ये रिफंडेबल होता है। उसके बाद जिम खाना यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, तो N S T I Haldwani में यही है कि जो फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं है उसका पैसा नहीं लगेगा, जबकि दूसरे जगह जिम वगैरह भी अवेलेबल है। लाइब्रेरी डिपॉजिटेड फीस बीस बीस रुपये है सभी के लिए। ट्यूशन फीस गवर्नमेंट के लिए नील है, हाफ ईयरली यहाँ पे लगेगा नौ सौ रुपये, और एस टी एस सी वालों के लिए तीन सौ रुपये हाफ ईयरली लगेगा, यानी कि नौ नौ अठारह सौ रुपये साल भर की फ़ीस जो है आपका ट्यूशन फीस लगने वाला है।
हाफ ईयरली आपकी बात करें तो चौदह सौ रुपये ओ बी सी जनरल का खर्च है। उसके बाद चार सौ सत्तर रुपये गवर्नमेंट डिप्यूटी का खर्च है, जबकि एस टी एस सी वाले के पाँच सौ बीस रुपये। ये हाफ ईयरली है। इसमें नौ सौ ऐड कर देंगे और तो नौ सौ ऐड कर देंगे तो नौ चार तेईस सौ बीस रुपये लगेगा, जो कि जनरल ओ बी सी के लिए, और तीन सौ इसमें ऐड कर देंगे तो एस टी एस सी के लिए लगेगा आठ सौ बीस रुपये सालाना खर्चा आएगा। तो ये फीस है N S T I के, जो कि बहुत ही कम है रेट। आप अलग अलग जगह पे अलग अलग कॉलेज की फ़ीसें हैं फैसिलिटीज़ के वजह से। उसके अलावा आप ये यूट्यूब पे क्लिक करके भी देख सकते हैं। आप ज़रूर इन चीज़ों को ज़रूर देखिएगा। N S T I Kanpur, Howrah, Mumbai, Jodhpur, Ludhiana, Chennai, Hyderabad. तो क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को एडमिशन मिल जाएगा तो बेस्ट रहता है। आप लोग ट्रेड भी देख सकते हैं कौन कौन सी ट्रेड चलाई जाती है। कोई भी आप पोस्ट खोलेंगे तो उसमें उस जगह का कौन कौन से ट्रेड चलाया जाता है और उसमें कितनी सीटें हैं ये भी बताया। तो आपने फ़ीस को देख ही लिया। अब आप मुझे उम्मीद है कि फ़ीस के स्ट्रक्चर को आपको समझ में आया होगा, आ गया होगा। आप फ्यूचर में भी अगर आप फीस की देखना चाहते हैं तो मेरे वेबसाइट पे आ सकते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching this video guys.